क्वेश्चन दिया है the decreasing order of ease of alkaline hydrolysis. Hydrolysis किस मीडियम में कराया जा रहा है? अल्कलाइन यानी बेसिक मीडियम में। किसका कराया जा रहा है? फॉर द फॉलोइंग esters. ये सभी आपके एस्टर दिए गए हैं और किसका हाइड्रोलाइसिस सबसे जल्दी होगा या कम होगा, ठीक है। रेट ऑफ हाइड्रोलाइसिस हमें डिसाइड करना है। अच्छा, इसको, इस क्वेश्चन को हम कैसे आंसर करेंगे, मैं पहले एक एग्जांपल दे देता हूँ, वहाँ से समझने की कोशिश करते हैं। जैसे एक एस्टर डला हुआ है, ये आपका एस्टर दिया है वो, और ये आपका सी टू एच फाइव है, ठीक है, और इसका हाइड्रोलाइसिस कराया जा रहा है, तो वाटर से हमें क्या मिल जाएगा, ओ एच माइनस आयन मिलेगा। अब ये ओ एच माइनस आयन किसको अटैक करेगा, इस कार्बन को अटैक करेगा, बिकॉज क्योंकि ये कार्बन दो ऑक्सीजन से अटैच है, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से अटैच है, तो ये क्या करेंगे, जब इलेक्ट्रॉन पुलिंग करेंगे तो इसके पास में अच्छा खासा पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा, ठीक है। इसके पास में क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा। अब ये positive charge O H minus ion को अट्रैक्ट करेगा, तो अगर ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा तो ओ एच माइनस आयन जल्दी अटैक करेगा, तो रेट हाइड्रोलाइसिस क्या होगा, रेट ऑफ हाइड्रोलाइसिस ज़्यादा होगा। बट अगर ये पॉजिटिव चार्ज कहीं कुछ इफेक्ट की वजह से, आप ऐसे बोल दीजिए कि सर ये आपका प्लस आई इफेक्ट लगा हुआ है और ये plus I effect electron donate करेगा, तो पॉजिटिव चार्ज क्या हो जाएगा, कम होगा। अगर पॉजिटिव चार्ज कम होगा तो ओ एच माइनस आयन का अटैक यहाँ पे कम हो जाएगा, तो रेट ऑफ हाइड्रोलाइसिस भी कम हो गया। तो कंक्लूजन ये होता है कि अगर इस कार्बन के पास में पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा होगा तो अट्रैक्शन OH का ज़्यादा होगा, तो रेट ऑफ हाइड्रोलाइसिस ज़्यादा होगा। अगर पॉजिटिव चार्ज कम होगा, पॉजिटिव चार्ज क्या होगा, कम होगा, तो OH माइनस का अटैक भी कम होगा और इस वजह से रेट ऑफ हाइड्रोलाइसिस कम होगा। अब ये हमें समझने की कोशिश करना है कि भाई पॉजिटिव चार्ज किस केस के में ज़्यादा होता है या कम होता है। तो इन जनरल जो प्लस आई वाले इफेक्ट होते हैं, प्लस आई वाला इफेक्ट, प्लस आई वाला जो ग्रुप होते हैं या प्लस एम वाले ग्रुप होते हैं, ये हमेशा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होते हैं, और अगर ये बढ़ते हैं तो ये पॉजिटिव चार्ज को क्या कर देते हैं, बिल्कुल कम कर देते हैं। आप ऐसे समझ लीजिए कि जो, आ, जो आपका कार्बोकैटायंस होते हैं तो प्लस आई इफेक्ट या प्लस एम वाले इफेक्ट क्या करते हैं, कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी को बढ़ा देते हैं, क्योंकि कार्बो कार्बन के ऊपर जो पॉजिटिव चार्ज होता है उसको बिल्कुल कम कर देते हैं, ठीक है ना भाई। तो ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होते हैं तो पॉजिटिव चार्ज को ख़त्म करेंगे। बट अगर जो माइनस वाले इफेक्ट होते हैं, माइनस एम हो गया, माइनस आई हो गया, तो अगर ये बढ़ते हैं तो पॉजिटिव चार्ज को क्या करेंगे, सॉरी पॉजिटिव चार्ज को क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं। तो ये वाले इफेक्ट क्या करेंगे, पॉजिटिव चार्ज को बढ़ाएंगे। जब पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा तो यहाँ पर OH माइनस आयन का अटैक इस कार्बन में ज़्यादा होगा। तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं जो माइनस वाले इफेक्ट होते हैं पॉजिटिव चार्ज को बढ़ाएंगे तो as a result rate of hydrolysis भी बढ़ेगा, मतलब अटैक ऑफ OH माइनस आयन ज़्यादा होगा। अगर प्लस वाले जो इफेक्ट लगे हैं पॉजिटिव चार्ज को कम करेंगे तो यहाँ पर रेट ऑफ हाइड्रोलाइसिस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, रेट ऑफ हाइड्रोलाइसिस कम हो जाएगा। तो माइनस वाले जो इफेक्ट हैं, जो माइनस वाले इफेक्ट हैं तो क्या करते हैं, बढ़ेंगे तो रेट ऑफ हाइड्रोलाइसिस बढ़ेगा। और जो प्लस वाले इफेक्ट हैं, ठीक है, प्लस वाले इफेक्ट हैं तो क्या करते हैं, रेट ऑफ हाइड्रोलाइसिस को कम कर लेते हैं। बस इस इंफॉर्मेशन से हमें इस क्वेश्चन को आंसर करना है।
सभी में बेंजीन रिंग लगा हुआ है, सभी में एक ही टाइप का एस्टर डला है, बट इसमें हमें ये देखना है कि इफेक्ट कौन सा लगा है। इस बेंजीन रिंग में कोई भी इफेक्ट नहीं लगा हुआ है, समझ में आता है, ठीक है। इसमें अगर आप देखें जो Cl डला हुआ है, Cl के पास में क्या है, लोन पेयर है, तो इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो प्लस एम की तरह काम करता है, but being more electronegative electron pulling करना शुरू कर देता है, तो यहाँ पर आ जाता है माइनस आई इफेक्ट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बेंजीन रिंग से अगर NO2 लगा हुआ है तो एक्ट करेगा माइनस एम की तरह, जो माइनस एम होगा तो माइनस आई से ज़्यादा पावरफुल होता है, तो यह ज़्यादा इलेक्ट्रॉन पुलिंग करेगा। इलेक्ट्रॉन पुलिंग करने की वजह से इस कार्बन के पास में अगर पॉजिटिव चार्ज है तो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा, जो ओ एच माइनस को अच्छे खासे तरीके से अट्रैक्ट करेगा। तो यहाँ पर रेट ऑफ हाइड्रोलाइसिस सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है। अच्छा, इसके बाद में यहाँ पे जो आपका सी एच थ्री है, इस ऑक्सीजन के पास में क्या है, लोन पेयर, इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, तो ये पूरा प्लस एम की तरह काम कर रहा है। तो अगर इस कार्बन के पास में पॉजिटिव चार्ज डेवलप भी होगा तो इलेक्ट्रॉन इतना इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा ये पॉजिटिव चार्ज को बिल्कुल ख़त्म कर देता है, तो यहाँ पर रेट ऑफ हाइड्रोलाइसिस बिल्कुल कम हो जाता है, ठीक है ना भाई। तो कंक्लूजन, इस कंक्लूजन से हम इस क्वेश्चन को आंसर करने वाले हैं। यहाँ पर माइनस वाले इफेक्ट है, उनका रेट ऑफ हाइड्रोलाइसिस ज़्यादा होगा। माइनस वाला कहाँ पे लगा हुआ है, इसमें माइनस एम हो गया, इसमें माइनस आई हो गया, माइनस एम वाला ज़्यादा पावरफुल होता है, तो सबसे ज़्यादा किसका होगा भाई, यहाँ पे आपका ये थर्ड वाला है, ठीक है, थर्ड वाला का रेट ऑफ हाइड्रोलाइसिस ज़्यादा होगा, फिर इसके बाद में ये सेकेंड वाले का होना चाहिए, और इसमें प्लस एम डला है तो उसका तो सबसे लास्ट में चला जाएगा, ये आपका प्लस फोर हो गया। सेकेंड एंड फोर के बीच में कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट, क्योंकि इसमें कोई भी इफेक्ट नहीं लगा है। Second first second no sorry third second first fourth, third second first and fourth, कौन सा ऑप्शन होगा, third second first and fourth. लीजिए फर्स्ट ऑप्शन में ही डला हुआ है, A option is the right answer.